परिचय। बच्चों, हम सभी अब अवकलज के बारे में जानते हैं। आज हम समाकलनों के बारे में जानेंगे। सर, समाकलन वे क्या हैं? क्या वे अवकलनों से संबंधित हैं? हाँ राहुल, समाकलन अवकलनों से संबंधित हैं। वे प्रति अवकलज हैं। क्या आप जो कह रहे हैं वो यह है कि यदि sin x का अवकलन cos x है, तब cos x का समाकलन sin x होगा? बहुत अच्छे राहुल। हाँ, मैं यही कह रहा हूं। आओ मैं तुम सभी को समाकलनों के बारे में और बताता हूं। इस पाठ में आप फलनों के समाकलनों के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। समाकलन और अवकलन के बीच अंतर निकालना, प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन निकालना, त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का उपयोग करके समाकलन निकालना, आंशिक भिन्नों का उपयोग करके समाकलन निकालना, खंडशः समाकलन निकालना, योगफल की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन निकालना, कलन की आधारभूत प्रमेय का उपयोग करके निश्चित समाकलन निकालना और प्रतिस्थापन द्वारा निश्चित समाकलन निकालना। अवकलन के व्युत्क्रम प्रक्रम के रूप में समाकलन। यदि कैपिटल F ऑफ x का अवकलन गुणांक f ऑफ x है, अर्थात कैपिटल F ऑफ x का d बटा dx बराबर है f ऑफ x के, तब हम कहते हैं कि f ऑफ x के प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F और x को निम्न रूप से लिखा जाता है। ये समाकलन की धारणा है। समाकलन के इस प्रतीक का आशय है f ऑफ x समाकल्य है, x समाकलन का चर है तथा dx x के सापेक्ष समाकलन को निरूपित करता है। किसी चर c के लिए निम्न समीकरण है। X के सापेक्ष का f समाकलन x का f जमा c है।
जहाँ c एक स्वैच्छ अचर है। यह दिखाता है कि कैपिटल F ऑफ़ x तथा x का f जमा c दोनों एक ही फलन f of x के समाकलन हैं। इस प्रकार c के विभिन्न मानों के लिए हमें f of x के विभिन्न समाकलन प्राप्त होते हैं, अर्थात f of x का समाकलन निश्चित नहीं है। इस गुण के प्रभाव से कैपिटल F ऑफ़ x को f of x का निश्चित समाकलन कहा जाता है। अवकलन के व्युत्क्रम पराक्रम के रूप में समाकलन। कुछ महत्वपूर्ण समाकलन निम्नलिखित हैं। अवकलन के व्युत्क्रम पराक्रम के रूप में समाकलन। कुछ अनिश्चित समाकलन के गुणधर्म निम्नलिखित हैं। एक, यदि c कोई अचर राशि है, तब f of x x का एक फलन है, तब x के सापेक्ष c गुणा f of x का समाकलन बराबर c गुणा x के सापेक्ष f of x का समाकलन। दो दो फलनों के योग या अंतर का समाकलन उनके समाकलनों के योग या अंतर के बराबर होता है, जो कि दिया हुआ है। यदि x के सापेक्ष f का समाकलन बराबर y x जमा c डैश हो, तब x के सापेक्ष f एक ऑफ़ a x जमा b का समाकलन बराबर एक बटा a गुणा y a x जमा b जमा c है। उदाहरण, निम्न का समाकलन ज्ञात कीजिए। हल, दिया गया समीकरण निम्नलिखित है। समाकलन के गुणधर्म से हम इसे निम्न प्रकार लिख सकते हैं।
अवकलन के व्युत्क्रम प्रक्रम के रूप में समाकलन। अवकलन और समाकलन के बीच तुलना। अवकलन में एक फलन का अवकलज यदि अस्तित्व में हो तो एक इकाई फलन होता है, जहां समाकलन के रूप में एक फलन का समाकलन अद्वितीय नहीं है। अवकलन में एक बहुपद p के अवकलन के पश्चात परिणाम बहुपद होता है, जिसकी घात एक होती है एवं जो कैपिटल P की घात से कम होती है। जहां समाकलन के रूप में एक बहुपद कैपिटल P के अवकलन के पश्चात परिणाम बहुपद होता है, जिसकी घात एक होती है एवं जो कैपिटल P की घात से अधिक होती है। अवकलन में अवकलज का उपयोग कुछ भौतिक राशियों का मान ज्ञात करने के लिए किया जाता है, जैसे जब किसी समय t पर तय की गई दूरी ज्ञात हो तो एक गतिमान कण का वेग निकालने में, जहां समाकलन के रूप में समाकलन का उपयोग जब किसी समय t पर वेग ज्ञात हो तो तय की गई दूरी का परिकलन करने में किया जाता है। समाकलन की विधियां। समाकलन की तीन विधियां हैं। वे हैं प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन, आंशिक भिन्न का उपयोग करके समाकलन निकालना और खंडशः समाकलन। प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन में हम एक स्वतंत्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं। कुछ त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं के समाकलन निम्न हैं। उदाहरण, निम्न का मूल्यांकन कीजिए। हल, चरण एक, एक प्रतिस्थापन फलन u का चयन कीजिए। प्रतिस्थापन फलन u बराबर दो एक्स जमा तीन है। चरण दो, dx का मान ज्ञात कीजिए। दो एक्स जमा तीन बराबर u। X के सापेक्ष अवकलन करने पर दो बराबर du बटा dx, dx बराबर एक बटा दो du प्राप्त होगा। चरण तीन, प्रतिस्थापन करने पर निम्न प्राप्त होगा। X के सापेक्ष दो एक्स जमा तीन की घात चार का समाकलन बराबर u के सापेक्ष u की घात चार गुणा एक बटा दो का समाकलन। चरण चार, परिणामी समाकलन का समाकलन करने पर निम्न प्राप्त होगा।
चरण पांच, प्रारंभिक चर x पर लौटने पर हमें निम्न प्राप्त होगा। अतः हल है x के सापेक्ष दो एक्स जमा तीन की घात चार का समाकलन बराबर दो एक्स जमा तीन की घात पांच बटे दस जमा सी। त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का उपयोग करके समाकलन निकालना। जब समाकल्य एक त्रिकोणमितीय फलन हो, तब हम त्रिकोणमितीय सूत्रों का उपयोग करके दिए गए फलन को मानक समाकलन या उनके बीजगणितीय योगफल में बदलते हैं। साइन वर्ग mx बराबर एक घटा कॉस दो एम एक्स बटे दो, कॉस वर्ग mx बराबर एक जमा कॉस दो एम एक्स बटे दो, साइन mx बराबर दो साइन mx बटे दो कॉस mx बटे दो, साइन घन mx बराबर तीन साइन mx घटा साइन तीन एम एक्स बटे चार, कॉस घन mx बराबर तीन कॉस mx जमा कॉस तीन एम एक्स बटे चार, टेन वर्ग mx बराबर सेक वर्ग mx घटा एक, कॉट वर्ग mx बराबर कॉसेक वर्ग mx घटा एक, दो cos capital A cos capital B बराबर कॉस ए जमा बी जमा कॉस ए घटा बी, दो sine capital A cos capital B बराबर साइन ए जमा बी जमा साइन ए घटा बी, दो sine capital A sine capital B बराबर कॉस ए घटा बी घटा कॉस ए जमा बी। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष cos वर्ग तीन एक्स घटा पांच का समाकलन। हल, निम्न समीकरण दिया है। सूत्र का उपयोग करने पर हमें प्राप्त होता है x के सापेक्ष एक जमा cos दो गुणा तीन एक्स घटा पांच बटे दो का समाकलन, जो कि बराबर है एक बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक जमा cos छह एक्स घटा दस का समाकलन, जो बराबर होगा एक बटे दो गुणा x जमा एक बटे छह गुणा साइन छह एक्स घटा दस जमा सी के, जहां c स्वेच्छ अचर है।
कुछ विशिष्ट फलनों का समाकलन। आइए अब हम कुछ नीचे दिए हुए विशेष समाकलनों के बारे में जानें। कुछ विशिष्ट फलनों का समाकलन। निम्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष एक बटा ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी का समाकलन तथा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी का समाकलन। कार्य नियम। चरण एक। निम्न रूप प्राप्त करने के लिए गुणांक x वर्ग को द्विघात समीकरण के बाहर लेकर गुणांक x वर्ग को संगत बनाते हैं। A गुणा x वर्ग जमा b बटा a गुणा x जमा c बटा a। चरण दो। निम्नलिखित रूप प्राप्त करने के लिए x के गुणांक के आधे के वर्ग को जोड़कर एवं घटाकर x वर्ग तथा x वाले पदों में वर्ग को पूर्ण करते हैं। A गुणा x जमा b बटा दो ए वर्ग जमा c बटा a माइनस बी वर्ग बटा चार ए वर्ग। चरण तीन। समाकल्य को एक विशेष प्रकार के समाकलन में परिवर्तित किया जाता है। चरण चार। फलन का समाकलन ज्ञात कीजिए। निम्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष px जमा q बटा ax वर्ग जमा bx जमा c का समाकलन एवं x के सापेक्ष px जमा q बटा वर्गमूल ax वर्ग जमा bx जमा c का समाकलन। कार्य नियम। Px जमा q बराबर लैम्डा गुणा दो ए एक्स जमा b जमा म्यू रखने पर। इसका तात्पर्य है px जमा q बराबर लैम्डा गुणा द्विघात समीकरण का अवकलज जमा म्यू। दोनों पक्षों के गुणांक x और अचर पद की तुलना करने पर लैम्डा बराबर p बटा दो ए म्यू बराबर q घटा bp बटा दो ए। मानों को रखने के बाद समाकलन को विशेष समाकलन में परिवर्तित किया जाता है।
उदाहरण एक, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष एक बटा एक घटा नौ एक्स वर्ग का समाकलन। हल दिया है x के सापेक्ष एक बटा एक घटा नौ एक्स वर्ग का समाकलन। इसे निम्न प्रकार से भी लिखा जा सकता है। एक बटा नौ गुणा x के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग घटा दो बटा तीन वर्ग का समाकलन। निम्न कथित सूत्र को लागू करने पर एक बटा नौ गुणा एक बटा दो गुणा दो बटा तीन गुणा x घटा दो के बहुलक का लॉग बटा तीन भाग x जमा दो बटा तीन जमा सी। एक बटा बारह गुणा तीन एक्स घटा दो के बहुलक का लॉग भाग तीन एक्स जमा दो जमा सी, जहां सी एक स्वेच्छ अचर है। उदाहरण दो, मूल्यांकन करें। X के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समाकलन। हल दिया है x के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समाकलन। सर्वप्रथम तीन बटा दो वर्ग को जोड़कर तथा घटाते हुए x वर्ग तथा x वाले पदों में वर्ग को पूर्ण करते हैं। एक भाग x जमा तीन बटा दो वर्ग घटा नौ बटा चार जमा तीन का समाकलन बराबर एक भाग x जमा तीन बटा दो वर्ग जमा वर्गमूल तीन बटा दो वर्ग। निम्न कथित सूत्र को लागू करने पर हमें मिलता है एक भाग वर्गमूल तीन बटा दो टेन व्युत्क्रम x जमा तीन बटा दो बटा वर्गमूल तीन बटा दो जमा सी, दो बटा वर्गमूल तीन टेन व्युत्क्रम दो एक्स जमा तीन बटा तीन जमा सी, जहां सी एक स्वेच्छ अचर है।
उदाहरण तीन, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष 6x जमा पाँच बटा वर्गमूल छः जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष 6x जमा पाँच बटा वर्गमूल छः जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन। माना कि छह एक्स जमा पाँच बराबर कैपिटल A एक घटा चार एक्स जमा कैपिटल B। X के गुणांकों को बराबर करने पर छह बराबर घटा चार ए, अतएव कैपिटल A बराबर घटा तीन बटा दो। अचर पद को बराबर करने पर पांच बराबर कैपिटल A जमा कैपिटल B, अतएव कैपिटल B बराबर तेरह बटे दो। अतएव छह एक्स जमा पांच बराबर घटा तीन बटा दो गुणा एक घटा चार एक्स जमा तेरह बटे दो। अतएव i बराबर x के सापेक्ष घटा तीन बटा दो गुणा एक घटा चार एक्स जमा तेरह बटा दो भाग वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन बराबर घटा तीन बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक घटा चार एक्स भाग वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन जमा तेरह बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग बराबर t रखने पर तब एक घटा चार एक्स dx बराबर dt। अब x के सापेक्ष एक घटा चार एक्स बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन बराबर x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल t का समाकलन बराबर x के सापेक्ष t घात घटा एक बटा दो का समाकलन बराबर t की घात एक बटा दो भाग एक बटा दो बराबर दो वर्गमूल t बराबर दो वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x।
इसके अतिरिक्त x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन बराबर x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल दो गुणा तीन जमा x बटा दो घटा x वर्ग का समाकलन बराबर एक बटा वर्गमूल दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल उनचास बटा सोलह घटा x वर्ग घटा x बटा दो जमा एक बटा सोलह का समाकलन बराबर एक बटा वर्गमूल दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल सात बटा चार वर्ग घटा x घटा एक बटा चार वर्ग का समाकलन। निम्न कथित सूत्र का प्रयोग करने पर बराबर एक बटा वर्गमूल दो साइन व्युत्क्रम चार एक्स घटा एक बटा सात। समीकरण एक से i बराबर घटा तीन गुणा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग जमा तेरह बटा दो वर्गमूल दो साइन व्युत्क्रम चार एक्स घटा एक बटे सात जमा सी, जहां c एक स्वेच्छ अचर है। आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन। Px बटा qx प्रकार के समाकलन को समाकल्य के आंशिक भिन्न में हल करके समाकलित किया जा सकता है, बशर्ते qx शून्य के बराबर न हो। यदि px की घात qx से कम है तो परिमेय फलन को आंशिक भिन्न का उपयोग करते हुए समाकलित किया जा सकता है। यदि px की घात qx से अधिक हो, तब हम सबसे पहले लंबे विभाजन की प्रक्रिया का उपयोग करके घात को कम करते हैं और निम्नानुसार रूप बनाते हैं। Rx जमा fx बटा qx तथा फिर इसे आंशिक भिन्नों का उपयोग करके समाकलित करते हैं। आंशिक भिन्नों के विभिन्न रूप। एक, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त रैखिक कारक सम्मिलित हैं, तब qx बराबर x घटा a गुणा x घटा b। यदि px जमा q बटा x घटा a गुणा x घटा b एक परिमेय फलन है तो इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा b बटा x घटा b है।
दो, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त तथा पुनरावृत्त रैखिक कारक सम्मिलित हैं, तब qx बराबर x घटा a वर्ग x घटा b। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा x घटा a वर्ग गुणा x घटा b एक परिमेय फलन है तो इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा b बटा x घटा a वर्ग जमा c बटा x घटा b है। तीन, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त द्विघात खंड सम्मिलित हों, जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, तब qx बराबर x घटा a x वर्ग जमा bx जमा c। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा x घटा a गुणा x वर्ग जमा bx जमा c एक परिमेय फलन हो, तब इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा bx जमा c बटा x वर्ग जमा bx जमा c है। चार, जब भाजक में एक पुनरावृत्त द्विघात खंड सम्मिलित हो, जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, तब qx बराबर ax वर्ग जमा bx जमा c का वर्ग। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा ax वर्ग जमा bx जमा c का वर्ग एक परिमेय फलन हो, तब इसका आंशिक भिन्न ax जमा कैपिटल B बटा ax वर्ग जमा bx जमा c जमा cx जमा d बटा ax वर्ग जमा bx जमा c के पूरे का वर्ग है। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष 5x बटा x जमा एक गुणा x वर्ग घटा चार का समाकलन। हल। माना कि i बराबर x के सापेक्ष 5x बटा x जमा एक गुणा x वर्ग घटा चार का समाकलन। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है, बराबर x के सापेक्ष 5x बटा x जमा एक गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो का समाकलन।
माना कि पाँच एक्स बटा एक्स जमा एक गुणा एक्स जमा दो गुणा एक्स घटा दो बराबर कैपिटल ए बटा एक्स जमा एक जमा बी बटा एक्स जमा दो जमा सी बटा एक्स घटा दो। दोनों पक्षों में x जमा एक, x जमा दो, x घटा दो से गुणा करने पर पाँच एक्स बराबर कैपिटल ए गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो जमा b गुणा x जमा एक गुणा x घटा दो जमा c गुणा x जमा एक गुणा x जमा दो। गुणांक x वर्ग तथा x पदों की तुलना करने के बाद कैपिटल ए बराबर पाँच बटा तीन, कैपिटल बी बराबर घटा पाँच बटा दो, कैपिटल सी बराबर पाँच बटा छः। अतएव पाँच एक्स बटा एक्स जमा एक गुणा एक्स जमा दो गुणा एक्स घटा दो बराबर पाँच बटा तीन गुणा एक्स जमा एक घटा पाँच बटा दो गुणा एक्स जमा दो जमा पाँच बटा छः गुणा एक्स घटा दो। अतएव i बराबर x के सापेक्ष पाँच बटा तीन गुणा x जमा एक घटा पाँच बटा दो गुणा x जमा दो जमा पाँच बटा छः गुणा x घटा दो का समाकलन बराबर पाँच बटा तीन एक्स जमा एक के बहुलक का लॉग घटा पाँच बटा दो एक्स जमा दो के बहुलक का लॉग जमा पाँच बटा छः एक्स घटा दो का बहुलक जमा सी, जहाँ सी एक स्वेच्छ अचर है। खंडशः समाकलन। कार्य नियम। यदि u और v x के दो फलन हों, तब दो फलनों के गुणन का समाकलन बराबर पहला फलन गुणे दूसरे का समाकलन घटा पहले का अवकलन गुणे दूसरे फलन का समाकलन का समाकलन। यदि दो विभिन्न प्रकार के फलन हों, तब हम पहले फलन का चयन उस फलन के रूप में कर सकते हैं जिसका प्रथमाक्षर शब्द आईलेट में सबसे पहले आता है। यहाँ कैपिटल आई का मतलब है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, कैपिटल एल का मतलब है लघुगणकीय फलन, कैपिटल ए का मतलब है बीजगणितीय फलन, कैपिटल टी का मतलब है त्रिकोणमितीय फलन।
और कैपिटल ई का मतलब है चरघातांकीय फलन। इस स्थिति में दोनों फलन यदि त्रिकोणमितीय हैं, तब इस फलन को द्वितीय फलन के रूप में लेते हैं, जिसका समाकलन सरल है। और यदि दोनों फलन बीजगणितीय हैं, तब इस फलन को प्रथम फलन के रूप में लेते हैं, जिसका अवकलज सरल है। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष x sec वर्ग 2x का समाकलन। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष x sec वर्ग 2x का समाकलन। खंडशः समाकलन का प्रयोग करने पर i बराबर x गुणा x के सापेक्ष x sec वर्ग 2x का समाकलन घटा x गुणा sec वर्ग 2x के समाकलन का अवकलन का समाकलन। I बराबर x गुणा x के सापेक्ष x sec वर्ग 2x का समाकलन घटा एक गुणा sec वर्ग 2x का समाकलन का समाकलन। I बराबर x गुणा टेन दो एक्स घात दो घटा एक बटा दो गुणा x के सापेक्ष टेन दो एक्स का समाकलन। I बराबर x गुणा टेन दो एक्स घात दो जमा एक बटा चार कॉस दो एक्स जमा सी के बहुलक का लॉग, जहाँ c एक स्वेच्छ अचर है। खंडशः समाकलन। विभिन्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष e घात x गुणा एफ़ एक्स जमा f डैश x का समाकलन बराबर e घात x गुणा एफ़ एक्स जमा c, जहाँ c एक स्वेच्छ अचर है। तीन और मानक समाकलन हैं। समाकलन वर्गमूल a वर्ग घटा x वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल a वर्ग घटा x वर्ग जमा a वर्ग बटा दो साइन व्युत्क्रम x बटा a जमा c।
समाकलन वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग जमा a वर्ग बटा दो x के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग जमा c। समाकलन वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग घटा a वर्ग बटा दो x के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग जमा c, जहां c स्वेच्छ अचर है। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष वर्गमूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समाकलन। हल दिया है। X के सापेक्ष वर्गमूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समाकलन। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। वर्गमूल तीन गुणा x के सापेक्ष वर्गमूल x वर्ग घटा तीन का समाकलन। वर्गमूल तीन गुणा x के सापेक्ष वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग का समाकलन। नीचे दिया गया सूत्र प्रयोग करने पर वर्गमूल तीन गुणा x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग बटा दो एक्स के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग जमा c। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। वर्गमूल तीन गुणा x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा तीन घटा तीन बटा दो एक्स के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा तीन जमा c, जहां c एक स्वैच्छ अचर है। निश्चित समाकलन। माना कि किसी फलन f of x का कोई प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F of x है, तब स्वतंत्र चर x के दोनों मानों a तथा b के लिए अंतर कैपिटल F of b घटा कैपिटल F of a को a से b की ओर f of x का निश्चित समाकलन कहते हैं तथा इसे निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है।
निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। इस प्रकार निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर कैपिटल F ऑफ़ b घटा कैपिटल F ऑफ़ a, जहाँ f of x का प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F ऑफ़ x है। A और b समाकलन की सीमाएँ कहलाती हैं। A एक निम्न सीमा तथा b एक उच्च सीमा है। प्रायः कैपिटल F ऑफ़ b घटा capital F of a. Capital F of x निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b वाले लेखन का संक्षिप्तीकरण है। निश्चित समाकलन। योग की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन। माना कि f of x x का कोई फलन है, जो संवृत्त अंतराल a b पर संतत है। एक प्राकृत संख्या n के लिए h परिभाषित है। H बराबर b घटा a बटा n। योग की सीमा h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा 2h का f इत्यादि a जमा n घटा 1 का f गुणा h तक। इस तरह n के अनंत तक पहुँचने को अंतराल a b पर फलन f of x का निश्चित समाकलन कहा जाता है तथा इसे निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। अतएव निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर सीमा h अप्रोचेस शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा 2h का f इत्यादि a जमा n घटा 1 का f गुणा h तक। हम निश्चित समाकलन को परिभाषित कर चुके हैं, जहाँ निम्न सीमा उच्च सीमा से कम है। यदि a b से बड़ा है, तब हम परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर घटा निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। हम निम्न को भी परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर शून्य।
उदाहरण, योग द्वारा निश्चित समाकलन का मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष x जमा चार का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष x जमा चार का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है। X के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है, उससे i की तुलना करने पर a बराबर शून्य, b बराबर तीन, f of x बराबर x जमा चार, h बराबर b घटा a बटा n बराबर तीन घटा शून्य बटा n बराबर तीन बटा n, n प्राकृत संख्या के अंतर्गत आता है। अतएव i बराबर लिमिट h अप्रोचेस शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f जमा इत्यादि a जमा n घटा एक का f गुणा h तक बराबर लिमिट h अप्रोचेस शून्य h गुणा शून्य का f जमा h का f जमा दो h का f जमा आगे n घटा एक का f गुणा h तक बराबर लिमिट h अप्रोचेस शून्य h गुणा शून्य जमा चार जमा h जमा चार जमा दो h जमा चार जमा आगे n घटा एक का f गुणा h जमा चार तक बराबर लिमिट h अप्रोचेस शून्य h गुणा h गुणा एक जमा दो जमा आगे n घटा n जमा चार n तक। N h का मान तीन रखने पर बराबर सीमा h अप्रोचेस शून्य तीन घटा h गुणा तीन बटा दो जमा चार गुणा तीन बराबर तीन घटा शून्य गुणा तीन बटा दो जमा बारह बराबर तैंतीस बटा दो।
आधारभूत कलन प्रमेय। क्षेत्र फलन। माना कि y बराबर f ऑफ़ x है तथा वक्र से घिरे भाग का क्षेत्रफल है x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है। माना कि x एक बिंदु इस तरह है कि x a b के अंतर्गत आता है। चित्र से x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा x है, रेखा युक्त भाग के क्षेत्र को दर्शाता है। हम इसे क्षेत्रफलन कैपिटल A of x कह सकते हैं। कैपिटल A of x बराबर x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा x है। समाकलन गणित की प्रथम आधारभूत प्रमेय। माना कि f बंद अंतराल ab पर एक सतत फलन है तथा माना कि कैपिटल A of x एक क्षेत्र फलन है, तब ab के अंतर्गत x के सभी मानों के लिए कैपिटल A डैश x बराबर f ऑफ़ x। समाकलन गणित की द्वितीय आधारभूत प्रमेय। माना कि f बंद अंतराल ab पर परिभाषित एक सतत फलन है तथा कैपिटल F f का प्रति अवकलज या समाकलन है, तब x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है, बराबर कैपिटल F ऑफ़ x, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है, बराबर f ऑफ़ b घटा f ऑफ़ a। उदाहरण, निश्चित समाकलन का मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है। हल, हमें ज्ञात है x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है। कैलकुलस की आधारभूत प्रमेय से x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है, बराबर x के बहुलक का लॉग, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है, बराबर चार के बहुलक का लॉग घटा दो के बहुलक का लॉग, बराबर लॉग चार घटा लॉग दो।
लघुगणक के गुणधर्म का उपयोग करने पर हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं। बराबर लॉग चार बटा दो बराबर लॉग दो। उदाहरण। आइए इसे एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष cos x बटा एक जमा sin वर्ग x का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है। हल। माना कि i बराबर x के सापेक्ष cos x बटा एक जमा sin वर्ग x का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है। माना कि z बराबर g ऑफ़ x बराबर sin x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर dz बटा dx बराबर cos x, dz बराबर cos x dx। अब हम नई सीमा निकालेंगे। जब x बराबर पाई बटा दो, ये इंगित करता है कि z बराबर g ऑफ़ पाई बटा दो बराबर साइन पाई बटा दो बराबर एक, एवं जब x बराबर शून्य हो तो ये इंगित करता है कि z बराबर g ऑफ़ शून्य बराबर साइन शून्य बराबर शून्य। अतएव x के सापेक्ष cos x बटा एक जमा साइन वर्ग x का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है, z के सापेक्ष एक बटा एक जमा z वर्ग का समाकलन, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा एक है, बराबर टेन व्युत्क्रम z, जहां निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा एक है, बराबर टेन व्युत्क्रम एक माइनस टेन व्युत्क्रम शून्य बराबर पाई बटा चार घटा शून्य बराबर पाई बटा चार। निश्चित समाकलनों के कुछ गुणधर्म। गुणधर्म निम्नलिखित हैं।
क्या आप जानते हैं? सर आइजैक न्यूटन ने स्वतंत्र रूप से कलन विकसित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। यदि कैपिटल F ऑफ़ x का अवकलन गुणांक f of x है, अर्थात d बटा d x capital F of x बराबर f of x, तब हम कहते हैं कि f of x का प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F of x है, एवं जिसे निम्न प्रकार से लिखा जाता है। X के सापेक्ष f का समाकलन कैपिटल F of x है। समाकलन की तीन विधियाँ हैं। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन, आंशिक भिन्न द्वारा समाकलन और खंडशः समाकलन। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन की विधि में हम एक स्वतंत्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं। यदि एक समाकल्य एक त्रिकोणमितीय फलन है, तब हम त्रिकोणमिति के सूत्रों का उपयोग करके दिए गए फलन को मानक समाकलनों में अथवा उनके बीज गणितीय योग में बदलते हैं। Px बटा qx को समाकल्य के आंशिक भिन्न में हल करके समाकलित किया जा सकता है, बशर्ते qx शून्य के बराबर न हो। यदि u और v x के दो फलन हैं, तब दो फलनों के गुणन का समाकलन बराबर प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन घटा प्रथम फलन का समाकलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन का समाकलन।
माना कि किसी फलन f ऑफ़ x का कोई प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F ऑफ़ x है, तब स्वतंत्र चर x के दो मानों a तथा b के लिए अंतर कैपिटल F ऑफ़ b घटा कैपिटल F ऑफ़ a को a से b की ओर f ऑफ़ x का निश्चित समाकलन कहते हैं, तथा इसे निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x के समाकलन द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इस प्रकार निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन बराबर fb घटा fa। योग की सीमा के रूप में अंतराल a b पर फलन f ऑफ़ x का निश्चित समाकलन निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन बराबर सीमा h अप्रोचेस शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f जमा इत्यादि a जमा n घटा a का f गुणा h तक, जहाँ h बराबर b घटा a बटा n। समाकलन गणित की आधारभूत प्रमेय। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष fx का समाकलन बराबर निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ कैपिटल F ऑफ़ x बराबर f ऑफ़ b घटा f ऑफ़ a।